इस लेक्चर के अंदर अब हम दोबारा से एक और चीज़ को देखने वाले हैं कि जब आप डेटा को मेजर कर रहे होते हैं तो कौन-कौन सी चीज़ों का आप ख्याल रखते हैं। देयर आर मैनी थिंग्स, जब आप किसी चीज़ को मेजर करते हैं तो आपके ख्याल में आती हैं कि क्या मैं ठीक से मेजर कर रहा हूँ, और अगर मैं मेजर कर रहा हूँ तो ओरिजिनल क्या है, इसकी विड्थ, लेंथ या height, whatever you are measuring, ठीक है। सो क्या मेरे से कोई गलती हो रही है या सिस्टम से कोई गलती हो रही है या जिस एक चीज़ से मैं मेजर कर रहा हूँ उस इंस्ट्रूमेंट में गलती हो रही है। तो इस कॉन्सेप्ट को हम बोलते हैं True स्कोर्स या आपके एरर्स इन स्कोर्स। इस कॉन्सेप्ट को हम बोलते हैं True और Error Scores, True and Error Score. True और Error Score का मतलब ये है कि आप जब किसी चीज़ को मेजर कर रहे हैं उसमें कितने किस्म एरर के चांसेस हैं। अभी मैं आपको एक बात बताता हूँ, इज़ इट पॉसिबल कि आपका जितना वेट है यानी कि जितना आपका वज़न है एग्जैक्टली उतना आपको एक इंस्ट्रूमेंट पकड़ाए? फॉर एग्जांपल आप किसी एक वेइंग बैलेंस के पे खड़े होते हैं और आप अपना वेट मेजर करते हैं, से फॉर एग्जांपल 70 के जी आ जाता है। अब आपको भी पता है कि मेरा वेट एग्जैक्टली 70 के जी नहीं है। क्यों? क्योंकि यार तीन चार सौ ग्राम ऊपर भी हो सकता है, 100 ग्राम भी ऊपर हो सकता है, सौ इशारिया तीन तीन चार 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 ग्राम भी ऊपर हो सकता है। सो कॉन्टीन्यूस वैल्यू है, लेकिन वो राउंड ऑफ करके हमें बता रहा होता है, ठीक है। अगर आप डिजिटल वेइंग बैलेंस पे खड़े होते हैं तो क्या होता है, आपका वेट जो है वो पॉइंट्स के अंदर आ रहा होता है। सो, आपको कैसे अंदाज़ा लगाना है कि ऑब्जर्व्ड वेट आपका कितना है और True वेट कितना है? इसके लिए हमारे पास statistics के अंदर टर्म्स होती हैं जिनको हम बोलते हैं True and Error Scores, यानी कि एक आपका True score and Error Score, ठीक है। दुनिया में कभी भी ऐसा नहीं हो सकता कि आपकी दुनिया जो है ना बेसिकली वो कॉन्टिन्यूस डेटा पे मैटर करती है। मिसाल के तौर पे अगर मैं ग्लास में आपको पानी दिखाऊं, ये मेरे पास एक ग्लास है, अगर मैं इसके अंदर आपको पानी दिखाता हूं तो आप मुझे बता सकते हैं कि इसमें कितना पानी है? कोई बंदा बता सकता है कितना पानी है? चले मैं कह देता हूं कि जी ये, अ, 400 मिलीलीटर है, लेकिन आपको भी पता है कि एग्जैक्टली मेजर करना इस ग्लास का पानी बहुत मुश्किल है, और वो जो एग्जैक्ट मेजरमेंट हम करते हैं अपनी तरफ से, पीछे फिर भी कुछ ना कुछ एरर रह जाती है जिसे हम इग्नोर करते हैं। और इस तरह की एरर statistics के अंदर आपको बताना ज़रूरी होती है। अगर आप इस तरह की एरर कोई आपके पास आ जाती है, आप उसे कैसे बताते हैं, we will see that. So True और Error Scores क्या होता है, ये दोनों डायनामिक चीज़ें हैं। फॉर एग्जांपल कॉन्टिन्यूस डेटा जो हमारी दुनिया है, मैंने जैसे आपको बताया कि हर चीज़ जितनी हम मेजर करते हैं ना, पीछे कुछ छोड़ भी देते हैं, हम सारी की सारी मेजर नहीं कर सकते। मैं इसकी मिसाल आपको देता हूँ। ये मैंने एक लाइन लगाई, ठीक है, और आप ये समझ लें कि यहाँ तक अगर मैं हाइट मेजर करने का एक आला लगा दूं, हर बंदे को बुलाऊं कि यहाँ पे खड़े हो और ऊपर सर पे ऐसे लगा के पीछे से देख लूं कि यार इसकी जो हाइट है फाइव फीट चार इंच है, ठीक है, या छः फीट है, ठीक है। और अगर ये हाइट आप जो मेजर कर रहे हैं, हो सकता है उस बंदे ने ऐसे करके रिलैक्स किया हो अपनी बॉडी को, या स्ट्रेच किया हो, या हो सकता है उसने गर्दन पीछे कर ली हो, एड़ियाँ थोड़ी सी ऊपर उठाई हों, या there are many other factors जिनकी वजह से एरर्स के चांसेस आ सकते हैं। सो, हमारे पास जो true score and error score होता है उसकी एक इक्वेशन होती है जिसको हम बोलते हैं कि हमने कैसे मेजर किया कोई चीज़। फॉर एग्जाम्पल हमारे पास जो इस वक्त से फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे एक छोटी सी लाइन लिखता हूँ कि x is equal to true score plus error, ठीक है। अब हमारे पास जो x है ये बेसिकली जब भी आप कोई चीज़ मेजर करेंगे ना, ये आपका ऑब्जर्व्ड वैल्यू है, ऑब्जर्व्ड वैल्यू यानी कि मैं डेढ़ किलो मिर्चें लेने गया, मतलब ख़रीदने, ठीक है। सो डेढ़ किलो मिर्चें ख़रीदते वक्त आपको भी पता है कि वो प्रॉपर पूरा डेढ़ किलो मेजर नहीं करेंगे, वो क्या करेंगे, उसको थोड़ा सा ज़्यादा डाल देते होते हैं। अक्सर औकात आप चीनी भी लेने जाएं, कोई पत्ती लेने जाएं, कोई चीज़ खुली वाली लेने जाएं, तो आपको पता है दुकानदार थोड़ी सी ज़्यादा उसमें ऐड कर देता है। रीज़न क्या है, वो अपनी तरफ से ये कह रहा होगा कि हमने आपको ज़्यादा दे रही हैं चीज़ें, लेकिन on the other side it's very hard to perfectly measure each and everything in real world. क्यों परफेक्टली मेजर नहीं हम कर सकते, क्यों, अभी मैं आपको बताता हूँ। ये हमारी ऑब्जर्व वैल्यू है और ये हमारी है ट्रू वैल्यू, ये हमारी है एरर। अब मिसाल के तौर पे मैंने सुबह को अपना वेट किया, वेट जो है मेरा सेवेंटी के जी आया, which is the observed value. लेकिन मुझे पता है कि मेरा जो वेट है वन सिक्सटी, सॉरी वन सिक्सटी, बल्कि वन सिक्सटी नहीं, सिक्सटी नाइन पॉइंट फाइव है, प्लस पॉइंट फाइव जो है वो एरर है। इसका मतलब ये हुआ कि जो ट्रू वेट है मेरा वो sixty nine point five K G, I am just giving an example, इतना मेरा ओरिजिनल वेट नहीं है बाय द वे. सो ये जो मेरे पास वेट जो मेरा ट्रू है प्लस ये जो एरर है, ये मेरे कंट्रोल में भी हो सकती है और मेरे कंट्रोल में नहीं भी हो सकती। I can actually control it और I can not even control it. तो इस तरह की जो एरर्स होती हैं ये रियल लाइफ के अंदर आपको बहुत ज़्यादा सताती हैं, ठीक है। इसी वजह से जब भी आप कोई चीज़ देखेंगे, आपके पास अगर ओरिजिनल ट्रू वेट है किसी चीज़ का या ट्रू मेजरमेंट है, साथ में आपके पास एरर होगी which is actually equal to your observation. और अक्सर औकात आप क्या करते हैं, ये ऑब्जर्वेशन आपकी अपनी मिस्टेक भी हो सकती है, ठीक है। मतलब ये कि आप ये जो मिस्टेक कर रहे हैं, हो सकता है कि आपने जिस तरीके से अपना वेट किया, हो सकता है आपने जर्सी पहनी हो उस वक्त, ठीक है, और बाद में आपने वो जर्सी उतार के वेट किया हो, या आप अगले दिन वेट करते हैं तो उसमें फिर से प्रॉब्लम आती है। सो, ये जो मिस्टेक आपके पास आ रही है, जो ह्यूमन एरर, जो अनइंटेंशनल एरर की बेस पे आ रही है, वो एक एरर हो सकती है।
सेकंड मिस्टेक हमारे पास ये हो सकती है कि जो वेइंग बैलेंस है उसकी कैलिब्रेशन ही नहीं ठीक। वेइंग बैलेंस ज़ीरो होता ही नहीं है, वो वन के जी पे स्टार्ट हो रहा है। सो इसका मतलब ये भी हो सकता है कि जो कैलिब्रेशन है उस वेइंग बैलेंस की वो ख़राब है। So there are two kinds of errors जिनको हम देखेंगे और उन एरर्स को हम समझेंगे कि किस तरीके से दोनों की दोनों एरर्स जो है हमारे पास आती हैं। बट बिफोर दैट इस इक्वेशन को मद्देनज़र रखिएगा, लाइफ में जब भी कभी आप कोई भी मेजरमेंट लेते हैं उसके साथ एरर ज़रूर आती है। So true value plus error, ये आपकी ऑब्जर्व्ड वैल्यू है। ये आप ऑब्जर्व कर लें, कोई इंस्ट्रूमेंट ऑब्जर्व कर ले, या कहीं भी किसी भी तरीके से आप ये जो ऑब्जर्वेशन कर रहे हैं, you can not reach to the actual point, ये एरर आनी ही आनी है। और स्टैट हमें यही बताती है whenever you deal with the measurement आपके पास ये एरर आएगी, और ख़ास तौर पे ये उस चीज़ की एरर है जो कॉन्टिन्यूस डेटा है, कॉन्टिन्यूस डेटा, ठीक है। अब ये एरर सिर्फ कॉन्टिन्यूस में आएगी। अब मिसाल के तौर पे मैं आपको बताता हूँ कि आप गिन लें जी आप कितने लोग हैं इस वक्त मेरी क्लास के अंदर। अगर मैं इसी चीज़ को काउंट करूँ तो लाइव जो है 84 लोग इस वक्त देख रहे हैं, ठीक है। सो 84 का मतलब 84 ही है, ये नहीं होगा कि 83 हो जाएंगे, 82 हो जाएंगे, 81 हो जाएंगे, नहीं, 84 इज़ एग्जैक्टली 84। अब जो एरर है, मैं ये कह सकता हूँ कि 84 लोग मुझे देख रहे हैं जो मेरे पास डेटा आ रहा है, लेकिन आप भी खुद जानते हैं कि कभी-कभार ऐसा भी होगा कि एक ही लाइव स्ट्रीम पे दो लोग भी देख रहे होंगे और एक ही लाइव पे तीन भी देख रहे होंगे। सो दीज काइंड ऑफ जो एरर्स हैं जो आपके कंट्रोल में नहीं है, इनको भी एक नाम दिया जाता है। फिर एक और नाम होता है, हो सकता है यूट्यूब का एल्गोरिथम जो है वो मुझे इस इक्वेशन के बारे में बता ही ना रहा हो कि ये जो मुझे 89 शो हो रहा है, हो सकता है ये 70 समथिंग हो, लेकिन 89 कौन से हो रहे हैं जो पिछले थोड़े देर के पहले पहले छोड़ के चले गए हैं। So these kind of errors are very important in data. तो ट्रू वैल्यूज प्लस आपकी एरर, इस एरर के ऊपर पूरी की पूरी स्टैट जो है वो बेस करती है। यानी कि एरर्स जो हैं इनके जितने भी डब्ल्यू एच क्वेश्चंस आपके पास बनते हैं ना, ये सारे के सारे आपको हेल्पफुल साबित होते हैं। अगर आप इन सभी को अंडरस्टैंड कर लें, इसका मतलब है आप एरर को मिनिमाइज करते हैं, और स्टैटिस्टिकल एनालिसिस इस एरर्स को, इस एरर को मिनिमाइज करने के ऊपर ही लगे होते हैं। एक बात यहाँ पे याद रख लें, फ्यूचर में जब आपको बोला जाएगा ना फलां बंदे ने ये एडजस्टमेंट की, फलां बंदे ने फलां मेथड के अंदर ये एडजस्टमेंट की, वो जो एडजस्टमेंट वो लोग कर रहे होते हैं वो एक्चुअली इस एरर को फर्दर मिनिमाइज कर रहे होते हैं। वो और अच्छा इक्वेशन के अंदर एल्गोरिथम को ऐड करते हैं कि आपकी एरर और अच्छी से मिनिमाइज हो जाए। मिसाल देता हूँ आपको एक और। अब चैट जीपीटी का 3.5 वर्जन जो था, जब स्टार्ट स्टार्ट में आया था 2021 तक जो ट्रेन था, आपको भी पता है कि वो एरर प्रोन था, मोर एरर प्रोन था। जैसे ही जीपीटी फोर आया, आपको पता है जैसे आप एनालिसिस करने बैठते हैं डेटा आपका कमाल किस्म का एक्यूरेट आता है and there are many improvements in that. तो हुआ क्या है, जो जीपीटी 3.5 से ऊपर नया वर्जन आया उसने एरर कम कर दी, जो पहले एरर प्रोन्स था वो अब एरर कम हो गई हैं। हाँ, जीपीटी 4 में भी एरर है, आप कुछ भी पूछ लें उसमें भी एरर्स हैं, लेकिन आहिस्ता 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 वो कम हो रही हैं। और यही टास्क होता है एक मशीन लर्निंग इंजीनियर का कि एरर्स इन प्रेडिक्शन को कम करना। अक्सर औकात आप देखेंगे कि मशीन लर्निंग का आप कोई टास्क परफॉर्म कर रहे हैं और आपके पास जो वैल्यू आनी चाहिए, से फॉर एग्जांपल मैं किसी एक डेटा पे कहता हूँ कि पाकिस्तान के अंदर मैं प्रेडिक्ट कर सकूँ कि अगले 20 साल के अंदर 50% फीमेल जो हैं वो आईटी की इंडस्ट्री के अंदर होगी, ठीक है। सो ये जो एक कॉन्सेप्ट है ये मैंने बोल तो दिया, क्या मेरे पास डेटा है पीछे बोलने के लिए, और डेटा है तो कितना एक्यूरेटली इसको मैं बता सकता हूँ। और एरर जो हैं ये आपके इन्वायरमेंट से आती हैं, डेटा किसने कलेक्ट किया, कैसा कलेक्ट किया, क्यों कलेक्ट किया, क्या वो लिखने में तो नहीं कोई गलती कर गया, स्टोर करने में तो नहीं कोई गलती हो गई, या किसी ने पैसे लेके किसी के घर में फीमेल ज़्यादा थी कम तो नहीं लिख दी, you know these kind of things. ये सब कुछ होता है एरर प्रोन। और एरर्स को कम करने के लिए आप बिल्कुल सिरे से स्टार्ट करते हैं, यानी कि पीछे सैम्पलिंग से, लेकिन उससे भी पहले अब इस लेक्चर के अंदर हमने जो पढ़ा है x is equal to T plus E, इस इक्वेशन को माइंड में रखिएगा हमेशा। अब हमने ई और टी की बात करनी है, True क्या है और एरर क्या है। एरर जब आपको समझ आ गई, statistics समझ आ जाएगी, ठीक है जी।